नमस्कार दोस्तों, review support यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस प्रेगनेंसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं प्रेगनेंसी के दौरान uti infection यानी यूरिन इन्फेक्शन क्या होते हैं और यूरिन इन्फेक्शन से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान क्या करना चाहिए। अगर गर्भवती महिलाओं को यूरिन इन्फेक्शन प्रेगनेंसी में हो जाता है तो इससे क्या-क्या लक्षण आपके शरीर में दिखाई देते हैं जिससे कि महिला समझ सकें कि उनको uti यानी यूरिन इन्फेक्शन हो गया है। इन्हीं सारी बातों की विस्तार में जानकारी आज के इस वीडियो में दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए review support यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इस चैनल पर प्रेगनेंसी और उससे जुड़ी जैसे ही नई वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं यह uti या यूरिन इन्फेक्शन क्या होता है और ये कहां-कहां हो सकता है। आपको मैं बता दूं, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में हो रहे हार्मोनल चेंजिंग की वजह से उनको कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में अगर उनको यूरिन इन्फेक्शन होता है तो इससे गर्भवती महिला क्या समझे। आपको मैं बता दूं, यूरिन इन्फेक्शन आपके किडनी, ब्लेडर, पेशाब की नली, इन सारे जगहों पर हो सकता है। यह एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि प्रेगनेंसी के दौरान ये इन्फेक्शन होने के चांसेज गर्भवती महिला के शरीर के अंदर काफ़ी ज़्यादा होते हैं। वैसे तो नॉर्मल महिला को भी ये इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा चांसेज रहते हैं। और प्रेगनेंसी के दौरान अगर महिला को यूरिन इन्फेक्शन हो जाते हैं तो इससे उनको कई तरीके के दिक्कत भी हो सकते हैं, जैसे कि उनको पेशाब करते समय जलन जैसी कई सारी दिक्कतें आ सकती है। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं अगर महिला को uti यानी प्रेगनेंसी के दौरान अगर उनको यूरिन इन्फेक्शन हो जाता है तो यूरिन इन्फेक्शन होने से गर्भवती महिला के शरीर के अंदर कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि वो समझ सकें कि उनको यूरिन इन्फेक्शन हो गया है। तो बात करेंगे पहली लक्षण। तो पहली लक्षण, अगर आप पेशाब करने जाती है और उस पेशाब से अजीब तरह का दुर्गंध आता है तो यह पहली लक्षण है। दूसरी लक्षण, अगर आप पेशाब करने जाती है और पेशाब करते समय आपके योनि भाग में काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है तो ये भी एक महत्वपूर्ण लक्षण है। तीसरी लक्षण, अगर आपके पेशाब में मवाद आ रहा है तो ये तीसरी लक्षण है। चौथी लक्षण, अगर आपको कभी ठंडा कभी गर्मी महसूस हो रहा है तो इससे भी आप समझें कि आपको यूरिन इन्फेक्शन हो गया है। पांचवी लक्षण, आपका बुखार का आना। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान बुखार आते हैं तो इससे भी एक महत्वपूर्ण लक्षण आप समझ सकते हैं यूरिन इन्फेक्शन होने के।
इसके अलावा अगर आप संभोग करती है तो संभोग के दौरान अगर आपको दर्द या पीड़ा महसूस हो रहा है तो ये भी एक लक्षण होते हैं। इसके अलावा आपको मैं बता दूं, अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान पेट के निचले हिस्से में दर्द रहते हैं तो ये भी एक अहम लक्षण हो सकते हैं आपके यूरिन इन्फेक्शन होने के। तो अगर आपको ये सारे लक्षण जैसे ही अपने शरीर में दिखाई दे, आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें ताकि आपको डॉक्टर पुष्टि कर सके कि आपको यूरिन इन्फेक्शन ही है और उसका इलाज आपको बता सके। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे घर बैठे आप क्या करें जिससे कि आपको यूरिन इन्फेक्शन न हो, यानी घरेलू नुस्खे के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहला उपाय है, अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान यूरिन इन्फेक्शन से छुटकारा पाना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीती है तो इससे आपको पेशाब ज़्यादा आएंगे, जिसकी वजह से आपका मूत्र मार्ग खाली रहेगा और साफ रहेगा, जिसकी वजह से आपको यूरिन इन्फेक्शन के चांसेस कम रहेंगे। दूसरी tips, नारियल पानी पीना चाहिए आपको। प्रेगनेंसी के दौरान वैसे ही नारियल पानी पीने से आपके शरीर में कई सारे फायदे होते हैं, लेकिन अगर आप नारियल पानी पीती है तो यह नारियल पानी आपको यूरिन इन्फेक्शन से भी बचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि नारियल पानी आपके इम्यून सिस्टम को काफ़ी ज़्यादा स्वस्थ रखता है, जिससे कि आपका यूरिन इन्फेक्शन का होने का खतरा काफ़ी कम रहता है। तीसरी tips है, आपको विटामिन सी युक्त आहार लेने चाहिए, क्योंकि विटामिन सी युक्त आहार आपके शरीर में इन्फेक्शन से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं, क्योंकि विटामिन सी एक प्रकार का सिट्रिक एसिड भी होता है। जैसे कि विटामिन सी के अच्छा स्रोत है नींबू, संतरा, इन सारी चीज़ों में सिट्रिक एसिड भी पाया जाता है, जिससे कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान यूरिन इन्फेक्शन से बचने में काफ़ी ज़्यादा राहत दिलाता है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे चौथी tips. चौथी tips है, आपको पेशाब बिल्कुल भी नहीं रोकना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान पेशाब रोकना गर्भवती महिलाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है और यह आपके यूरिन इन्फेक्शन को बढ़ा सकता है, इसलिए आप पेशाब बिल्कुल भी न रोकें। इसके अलावा आपको मैं बता दूं, आप हमेशा योनि भाग को अच्छे तरीके से साफ रखें और साफ करते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि आप हमेशा कॉटन के कपड़ों से ही साफ करें, जिससे कि आपको इन्फेक्शन न हो। अगर आप इन सारी बातों का ध्यान रखती है तो इससे कि आपको यूरिन इन्फेक्शन के होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम रहते हैं। अगर वीडियो के अलावा भी कुछ पूछना हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकती है। वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर करें।